डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। बच्चों, यह Class 3 का साइंस बुक है, चैप्टर 4.3 WaterInOurLives। पानी हमारे जीवन में कितना महत्वपूर्ण है ये हम लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। बिना पानी के हम लोग ज़्यादा दिनों तक ज़िंदा नहीं रह सकते। हवा के बाद पानी का ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो ये चैप्टर हमें पानी के बारे में ही बतला रहा है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। We use water for various purpose. हम लोग अनेक प्रयोजन के लिए पानी का उपयोग करते हैं। जैसे कि यहाँ पे कई सारा पॉइंट्स दिया हुआ है। In household activities, drinking, cooking, bathing, washing clothes, utensils, vehicles etc. घरेलू गतिविधियों में पीने के लिए, खाना पकाने के लिए, नहाने के लिए, कपड़े, बर्तन और वाहन साफ करने के लिए हम लोग पानी का इस्तेमाल करते हैं। इन इरिगेशन, सिंचाई में, watering plants at regular intervals in kitchen gardens and farming to grow crops. रसोई बगीचे में नियमित अंतराल में पानी पटाने के लिए और खेती करने के लिए। In generating electricity by hydro electric power production, बिजली उत्पन्न करने में, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पन बिजली जिसको कहा जाता है हिंदी में, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी उत्पन्न करने में। In transport of goods and people by boat and ships, नाव और जहाज़ों द्वारा माल को इधर से उधर या लोगों को यात्रा करने में, ट्रेवल करने में पानी का उपयोग होता है। इसके बाद in swimming, boating and other water games, तैराकी, नौका और नौका विहार और अन्य जल क्रीड़ा, पानी से संबंधित खेलों में पानी का ही उपयोग होता है। In industry as a raw material, कल कारखानों में कच्चे माल के रूप में पानी का उपयोग होता है। In aquaculture of fishes, prawns etc, मछली, झींगे आदि जलीय जीवों को पालने में पानी का उपयोग किया जाता है। इन फ्लोरिकल्चर ऑफ फ्लावर्स, और फूलों की खेती करने में, फूलों को उगाने में पानी का ही उपयोग होता है। तो यहाँ पे दिया हुआ है वाटर एंड कल्चर, जल और उसके उपयोग किस प्रकार से हमारे जीवन में ये उपयोगी है। तो यहाँ पे दिया हुआ है India is basically a religious country, Bharat मूल रूप से एक धार्मिक देश है। Since ancient times Indra has been regarded as rain god, प्राचीन काल से ही इंद्र को वर्षा का देवता माना गया है। People worship him for a good and substantial rain, जीवनप्रद और अच्छी बारिश के लिए लोग उसकी पूजा करते हैं। Even rivers such as the Gangas, the Brahmaputra, the Narmada etc are regarded as holy rivers. यहाँ तक कि गंगा, ब्रह्मपुत्र, नर्मदा आदि नदियों को पवित्र नदियाँ मानी जाती है। River Gangas is often designated as Maa Ganga. Ganga नदी को प्रायः माँ गंगा कहकर सम्मान दिया जाता है। As per popular belief, one who takes a dip in river Gangas become free from all sins. प्रचलित मान्यता के अनुसार जो व्यक्ति गंगा नदी में एक बार डुबकी लगा लेता है वह सभी पापों से मुक्त हो जाता है।
Sacred water bodies are found in all parts of country. पवित्र जल स्रोत देश के सभी भागों में पाया जाता है। The Amrit Sarovar at Golden Temple in Amritsar of North India, Pushkaranis of South. तो यहाँ पे अमृतसर में अमृत सरोवर गोल्डन टेम्पल में पाया जाता है। पवित्र कुंड उत्तर भारत में, नॉर्थ इंडिया, पवित्र कुंड उत्तर भारत में पाया जाता है और दक्षिण भारत में साउथ में यहाँ पे पुष्करणी पाया जाता है। पुष्करणी कोई पानी का ऐसा जगह होगा, वहाँ पे दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं, Brahmakund at Pushkar and Baolis of Rajasthan. Brahmakund अब पुष्कर के राजस्थान जगह है, वहाँ पे बाउलीज कुआँ जो बना रहता है उसको बाउलीज बोला जाता है राजस्थान में। तो ये पुष्कर राजस्थान में ही है, तो वहाँ पे पाया, पाया जाता है। और Shivganga at Deoghar Jharkhand are some of them, जिसमें से एक ये भी है शिवगंगा जो कि झारखंड के देवघर में पाया जाता है। तो ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं जो कि पानी का पवित्र जगह, जल का पवित्र जगह पाया जाता है। उसके बाद यहाँ पे दिया Muslims also use water before prayers namaz to wash hands, mouth and feet which are generally exposed. तो मुस्लिम लोग भी नमाज से पहले हाथ, मुंह और पैर धोने के लिए पानी का ही इस्तेमाल करते हैं, जो आमतौर पर वहाँ होते हैं, जिस प्रकार का पाया जाता है। The process is called as वजू, और इस प्रक्रिया को कहा जाता है वजू। We often wash our hands and feet before entering any religious place like temple, gurdwara, mosques etc. हम लोग प्रायः किसी भी धार्मिक स्थान जैसे मंदिर, गुरुद्वारा, मस्जिद आदि में प्रवेश करने से पहले अपने हाथ और पैर धोते हैं। Some of us do it even before entering our house to be free from dust and germs. हम में से कुछ लोग धूल और कीटाणुओं से मुक्त होने के लिए अपने घर में प्रवेश करने से पहले भी ऐसा करते हैं, मतलब हाथ पैर धोते हैं। This practice is highly hygienic. यह अभ्यास अत्यधिक स्वास्थ्यकर है। और आगे दिया हुआ है रेन एज रिलीफ, वर्षा राहत के रूप में। Rain comes as a relief after a hot and dry summer. गर्म और शुष्क ग्रीष्म के बाद बारिश राहत के रूप में आती है। The fall of raindrops on plants make them jovial. पौधों पर बारिश की बूंदों का गिरना उन्हें खुशनुमा बना देता है। Entire landscape around us becomes fresh and green. हमारे चारों ओर का परिदृश्य ताज़ा और हरा भरा हो जाता है। New leaves and branches come out. नई पत्तियां और शाखाएं निकलने लगती है। Animals too enjoy the rain very much. जानवर भी बारिश का खूब लुत्फ उठाते हैं। Birds flutter their wings whereas peacock dances in rain. पक्षी पंख फड़फड़ाते हैं जबकि मोर बारिश में नाचने लगते हैं। फ्रॉग्स स्टार्ट क्रॉकिंग। मेढक टर्राने लगते हैं। Children love to frolic in shower. बच्चों को रिमझिम बारिश में उछलना कूदना बहुत अच्छा लगता है।
They sail paper boats in it. वे इसमें कागज़ की नाव तैराने लगते हैं। स्टोरिंग वाटर, जल भंडारण, जल को जमा करने की प्रक्रिया जल भंडारण कहलाता है। Some of us store water in earthen pots, pitcher etc. हम में से कुछ लोग मिट्टी के बर्तन, घड़े आदि में पानी जमा करते हैं। However, nowadays people generally store in bottles, buckets, pitchers, cans, etc. made up of synthetic materials such as plastic or made up of different kinds of metal such as aluminium, steel and copper. हालांकि आजकल लोग आमतौर पर प्लास्टिक जैसे सिंथेटिक से बने बोतल, बाल्टी, घड़े, डिब्बे आदि में जल को, पानी को स्टोर करते हैं या विभिन्न प्रकार के धातु से बने बर्तन जैसे एल्युमिनियम, स्टील या तांबा के बर्तन में भी पानी को स्टोर करते हैं। Cemented tanks and synthetic water tanks are popular in our country to store water on a large scale. Cemented tank और सिंथेटिक टैंक हमारे देश में बड़े पैमाने पर पानी के भंडारण के लिए लोकप्रिय है। ड्रिंकिंग वाटर स्टोरेज, पेयजल का भंडारण, जो पीने लायक पानी होता है उसको जमा किया जाता है। Pure and safe drinking water is essential for good health. अच्छे स्वास्थ्य के लिए शुद्ध और सुरक्षित पेयजल आवश्यक है। Therefore safe storage of water is our duty to lead healthy life. इसलिए स्वस्थ जीवन के लिए हमारा कर्तव्य है कि जल का सुरक्षित भंडारण किया जाए। The pots, containers और tanks need proper cleaning before storage of water. पानी के भंडारण से पहले बर्तनों, कंटेनरों या टैंकों को उचित सफाई की आवश्यकता होती है। Filled up container must be covered by a lid. भरे हुए कंटेनर को ढक्कन से ढकने चाहिए। Always use a mug with handle to take out water from a container. Container से पानी बाहर निकालने के लिए हमेशा हैंडल वाले मग का इस्तेमाल करना चाहिए। Do not put your hand in it. इसमें अपना हाथ नहीं डालना चाहिए। वॉल्यूम ऑफ वाटर, जल का आयतन। Water being a liquid takes the shape of the container. जल द्रव होने के कारण पात्र का आकार ले लेता है। If kept in the bottle then takes the shape of a bottle and that of a bucket when kept it in bucket. अगर बोतल में रखा जाए तो बोतल का आकार ले लेता है और बाल्टी में रखने पर बाल्टी का आकार ले लेता है। The capacity of any container to hold water is called volume. किसी भी पात्र की जल धारण करने की क्षमता को आयतन कहते हैं। Naturally a mug contains less water than a bucket, hence it has less volume. स्वाभाविक रूप से एक मग में बाल्टी की अपेक्षा कम पानी लेता है, इसलिए इसका आयतन कम होगा।
Likewise a tank holds more water than a bucket. इसी तरह एक टंकी में बाल्टी से अधिक पानी होता है। Hence it has more volume, इसलिए इसका आयतन अधिक होता है। Volume is measured in millilitres, litres and kilolitres और गैलन्स। आयतन को मिलीलीटर, लीटर और किलोलीटर या गैलन में मापा जाता है। The amount of water in any container depends on its size. किसी भी पात्र में पानी की मात्रा उसके आकार पर निर्भर करती है। Small and narrow size containers hold less water than bigger size containers. छोटे और बड़े संकीर्ण आकार के कंटेनरों की तुलना में कम पानी होता है। Water being at the same level in a narrow and a broad container shows that the amount of water in both in not the same. एक संकरे और चौड़े बर्तन में पानी का समान स्तर पर होना दर्शाता है कि दोनों में पानी की मात्रा समान नहीं है। The broad container is containing more volume of water. चौड़े बर्तन में पानी की मात्रा अधिक होती है। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो गया है। तो आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है और उसको सॉल्व करते हैं। यह है इस चैप्टर का एक्सरसाइज। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर वन दिया हुआ है, इसमें फिल इन द ब्लैंक्स भरने के लिए कह रहा है। बर्ड्स फ्लटर देयर, यहाँ पे वन नंबर में विंग्स हो जाएगा, विंग्स इन रेन। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे इसका आंसर आ रहा होगा। इसके बाद safe drinking water is dash for good health, तो यहाँ पे हो जाएगा एसेंशियल फॉर गुड हेल्थ। और यहाँ river Gangas is known as माँ गंगा, यहाँ पे हो जाएगा माँ गंगा सी नंबर में। और यहाँ पे dash has been regarded as rain god, तो इंदिरा, जो इंद्र भगवान के लिए लिखा गया है Indra. The sacred pond of Golden Temple in Amritsar is known as the Amrit Sarovar, the Amrit Sarovar यहाँ पे होगा। और ट्रू फॉल्स यहाँ टू नंबर में दिया हुआ है, तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स मैं यहाँ पे लगा देता हूँ आप लोगों को। फर्स्ट में दिया हुआ है pure and safe drinking water is not essential for good health, तो ये गलत दिया हुआ है, तो इसको फॉल्स लिख देते हैं यहाँ पे, ये फॉल्स होगा, यहाँ पे एफ फॉल्स हो गया। और यहाँ पे rain comes as a relief after summer, तो यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है, तो इसको ट्रू लिख देते हैं, ये ट्रू हो गया। Animals do not enjoy the rain, तो ये फॉल्स है, एनिमल्स रेन एंजॉय नहीं करते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है, एनिमल्स को भी रेन अच्छा लगता है, तो ये फॉल्स हो गया। Safe storage of drinking water leads to healthy life, तो ये बिल्कुल सही है, पानी हमें अपने जीवन में स्टोरेज करना चाहिए, इससे हमारा जीवन आसान होगा। A mug contains more water than a bucket, तो ये बिल्कुल फॉल्स है, एक मग में बाल्टी से ज़्यादा पानी नहीं ले सकता, उसमें कम पानी लेता है, तो इसको हम लिखेंगे फॉल्स, ये फॉल्स हो गया।
क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि क्वेश्चन आंसर दिया हुआ है, तो आपको आंसर जो है स्क्रीन पे ही मिलते जाएगा। ए नंबर में दिया हुआ what is measurement unit of stored water. तो मेजरमेंट क्या होता है पानी को नापने के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पे इसका आंसर है the measurement unit of stored water is litre. Standard measurement litre होता है, मिलीलीटर, किलोलीटर भी दिया हुआ है, लेकिन स्टैंडर्ड मेजरमेंट लीटर के द्वारा होता है। Establish a relationship between water and our culture. तो हमारा सब, हमारी कल्चर जो है और पानी का रिलेशनशिप बतलाने के लिए कह रहा है वाटर का, तो इसका आंसर हो जाएगा, यहाँ पे इसका आंसर है water is considered sacred in our Indian culture whether in any religion. Every religion of our culture respects water in their own beliefs for its purity and importance. Question number C, यहाँ पे बतला रहा है what are the various usages of water. तो पानी के अनेक उपयोग कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पे इसका आंसर है the various usages of water are drinking, everyday household activities, agriculture, industry, power generation, aquaculture etc. Next question है how should drinking water be stored. तो ड्रिंकिंग वाटर को हम लोग किस प्रकार से स्टोर करते हैं, कैसे स्टोर करते हैं। तो ये है इसका answer, the pots, containers और tanks need proper cleaning before storage of water. Filled up container must be covered by a lid. Always you use a mug with handle to take out water from a container. Do not put your hand in it. Describe the different methods of storing water at home. पानी जमा करने के लिए कुछ अलग-अलग मेथड बतलाने के लिए कह रहा है। यहाँ पे है ई नंबर का answer, the different methods of storing water at home are in bottles, buckets, pitchers, plastic tanks, cemented tanks etc. तो इन सारे जगहों में हम लोग पानी को स्टोर कर सकते हैं। What are your daily activities in which you use water. ये है इसका daily activities. The daily activities in which we use water are drinking, cooking, bathing, washing clothes, rinsing utensils, cleaning vehicles etc. पानी को डेली हम लोग इन सारे कामों में उपयोग करते हैं। और लास्ट क्वेश्चन जी नंबर में है, why do you wash your hands and feet before entering your home. तो यहाँ पे इसका आंसर दिया हुआ है, we wash our hands and feet before entering our home to clean ourselves and become free from dust and germs. तो यहाँ पे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गया है। एक लास्ट जो है मैच द फॉलोइंग, तो मैं आप लोगों को यहीं पे मैच करके दिखा देता हूँ। वॉल्यूम, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा, वॉल्यूम हो जाएगा कैपेसिटी ऑफ कंटेनर। तो इसको यहाँ से मिला लेते हैं, ये थ्री नंबर में जाएगा, और एक्वाकल्चर ये क्या हो जाएगा, फिशेज, तो मछली पालन का जो काम होता है उसको एक्वाकल्चर में आएगा। ये है फ्लोरिकल्चर, फूल उगाने के लिए, तो फ्लावर्स ये चला जाएगा 2 नंबर में। फ्रॉग क्रॉकिंग, फ्रॉग टर्राने लगते हैं तो क्रॉकिंग मतलब टर्राना होता है, ये हो गया। और लास्ट जो बचा हुआ है इरिगेशन, तो इरिगेशन मतलब होता है सिंचाई करना, वाटरिंग प्लांट्स, पौधे में पानी पटाना, तो इसको हम 1 नंबर पे मिलाएंगे ये। तो इस तरह से यहाँ पे पूरी तरह कंप्लीट हो गया है चैप्टर 4.3। अगर हमारा वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, हमारे वीडियो को शेयर करें और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे चलते हैं।